आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारे पास यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें हमें बोला गया है कि स्टेटमेंट वन है हमारे पास, इसमें बोला गया है कि the period of f of x is equals to two cos one by three x minus pi plus four sine one by two x minus pi is three pi. तो हमें इसका पीरियड चेक करना पड़ेगा, क्या आएगा तो वो चेक करेंगे हम। और स्टेटमेंट टू में हमें क्या बोला गया है कि if T is the period of f of x, the period of f of a x plus b is. तो ए एक्स प्लस बी का जो पीरियड होगा वो क्या होगा, टी अपॉन मॉड है। तो स्टेटमेंट टू तो basic डेफिनेशन है जो पीरियड की होती है, तो स्टेटमेंट टू तो बिल्कुल ही करेक्ट है। स्टेटमेंट वन को हम चेक करते हैं। तो स्टेटमेंट वन हमारा क्या दे रखा है, हमारे पास है two cos one by three x minus pi plus four sine one by two x minus pi. ठीक है, अब हमारे पास ये दे रखा है, तो इसमें से हमें क्या करेंगे, इसका टाइम पीरियड होता है टी, इसका होता है टू पाई और इसका भी होता है टू पाई। तो इसका अगर देखेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारे पास two pi upon mod a. A होता है ये वन बाई थ्री, ये अब वन बाई थ्री आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा सिक्स पाई, इस केस ये हो जाएगा इसका टाइम पीरियड, और इसका टाइम पीरियड क्या हो जाएगा हमारे पास, same two pi upon one by two, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फोर पाई। तो इसका टाइम पीरियड और इसका टाइम पीरियड आ गया। अब हमारे पास इन दोनों का टाइम पीरियड आ गया है। अब हमें इन दोनों का टाइम पीरियड में से ये टाइम पीरियड थ्री पाई आए, जो हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है वो थ्री पाई आएगा क्या, तो मिनिमम अगर मैं देखूँ तो मिनिमम तो फोर पाई है। ठीक है, और मैक इसका तो फोर पाई इसके अंडर आता है और थ्री पाई हमारा क्या है, इधर से कम है वैल्यू, तो फोर पाई तो कभी भी ये थ्री पाई तो हो ही नहीं सकता। तो हेंस स्टेटमेंट वन जो हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा हमारा गलत। तो statement one wrong and statement two is correct. Thank you guys for watching this video, hope you like the solution.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।